Hey what's up guys, Anuj here and welcome to the dsaone course. और आज की वीडियो के अंदर हम एक क्वेश्चन करने वाले हैं which is convert a binary tree to a doubly linked list. काफी फेमस इंटरव्यू क्वेश्चन है यार, ये काफी बार आता है, जेनेरिक क्वेश्चन है। और इसको करने के अंदर जो तरीका है, ऑप्टिमाइज तरीका जो है, उसका कोड आज हम समझने वाले हैं। इससे आपकी रिकर्जन की नॉलेज और ज्यादा इंप्रूव हो जाने वाली है। क्वेश्चन बड़ा ईजी है, आप लोगों को बेसिकली एक binary tree दे रखा है, उसको आप लोगों को Doubly linked list के अंदर कन्वर्ट करना है। अब आप बोलोगे भैया बहुत ही आसान है, कर देंगे, कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। किस तरीके से कन्वर्ट करना है मैं बताता हूँ। पहले एक कंस्ट्रेंट बताता हूँ। कंस्ट्रेंट ये है कि जो आउटपुट होगी ना आपकी, वो आपकी in order traversal of that binary tree होना चाहिए, ठीक है। तो ये बेसिकली अगर आपका binary tree है तो इसका जो Doubly linked list बनेगा वो इस binary tree का इन ऑर्डर फॉर्म होगा, राइट। जैसे ये अगर आपका binary tree है तो इसका इन ऑर्डर जो होगा वो यही होगा। इन ऑर्डर ट्रेवर्सल हमने देख लिया पहले, in order, pre order, post order, सारे ट्रेवर्सल हम देख चुके हैं। अगर आप लोगों को वो नहीं पता तो एक बार जाके वो वाली वीडियो चेक कर लेना, उसके बाद आप लोगों को ये वाला क्वेश्चन समझ में आएगा, ठीक है। ओके, तो आप लोगों को बेसिकली इस ट्री को कन्वर्ट करना है linked list के अंदर। तो आप बोलोगे ठीक है, करते क्या है, एक, एक इन ऑर्डर ट्रेवर्सल करते हैं और नोड आएंगी, नोड को डालते चलेंगे, अपनी linked list बनाते चलेंगे, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन के अंदर एक और कंस्ट्रेंट है, वो क्या कि आप लोग एक्स्ट्रा स्पेस यूज नहीं कर सकते, ठीक है। आप लोगों को जो ऑलरेडी binary tree के अंदर जो नोड्स गिवन है उन्हीं नोड्स को कन्वर्ट कर देना है एक linked list की फॉर्म के अंदर, ठीक है। आप बोलोगे भैया linked list के अंदर जो नोड्स होते हैं उनके अंदर तो आपके पॉइंटर्स होते हैं प्रीवियस और नेक्स्ट, जबकि यहाँ पर होते हैं आपके लेफ्ट और राइट। तो उन्होंने बोल रखा है कि जो भी लेफ्ट पॉइंटर है उसको आप प्रीवियस बना दो इस linked list के अंदर, और जो भी राइट पॉइंटर है उसको आप एज नेक्स्ट ट्रीट कर सकते हो, ठीक है। तो बेसिकली पॉइंटर तो वही रहेंगे अभी भी, यहां पर भी इसका लेफ्ट ये है, इसका राइट ये है, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है। linked list के अंदर होते हैं आपके प्रीवियस और नेक्स्ट, लेकिन उनको, उनके नाम को हम बेसिकली चेंज कर दे रहे हैं। नाम हो जाएगा अब आपका लेफ्ट और राइट, और आपके यही नोड्स यहां पर रहने वाली हैं, बस आपको इसको इस चीज में कन्वर्ट कर देना है, ठीक है। इसको बेसिकली फ्लैट कर देना है। तो flatten a binary tree type का भी ये क्वेश्चन बन जाता है। तो flatten a binary tree या फिर convert a binary tree to a doubly linked list, ये आपका क्वेश्चन है। और इसको करने के मल्टीपल तरीके होते हैं। आज मैं आपको एक बहुत ही ऑप्टिमाइज तरीका बताने वाला हूं जिससे आप लोगों की रिकर्शन की नॉलेज बढ़ेगी और रिकर्शन के अंदर एक इंप्रूव काफी अच्छा सा फंड है वो भी आप लोगों को समझ में आने वाला है, ठीक है। कुछ और एग्जाम्पल भी है, जरा वो भी देख लेते हैं। तो सपोज अगर आपकी ऐसी binary tree होता जहां पर रूट आपका ये है, तो आपका ये कुछ इस तरीके से बन जाएगा, ये इसका इन ऑर्डर ट्रेवर्सल है। सिमिलरली अगर आप लोगों का ये ऐसा कुछ होता जब लेफ्ट वाला पार्ट नहीं होता तो आपका ये कुछ ऐसा बन जाता। हमें पता है कि इन ऑर्डर ट्रेवर्सल कैसे काम करता है, हमें पता है हम पहले लेफ्ट जाते हैं, then हम नोड पे आते हैं, फिर हम राइट जाते हैं, ठीक है। एल एन आर ट्रेवर्सल होता है इन ऑर्डर के अंदर, तो वही यहाँ पर भी हो रखा है। हम पहले लेफ्ट गए, लेकिन लेफ्ट साइड में कुछ भी नहीं था तो हम नोड पे गए, तो नोड ही हमारा हेड बन गया। देन हम राइट में जाएंगे, देन हम अगेन इसके लिए सेम चीज करेंगे, लेफ्ट नोड राइट, तो इसके लेफ्ट में आएंगे, देन इसके लेफ्ट में आएंगे, इसके लेफ्ट में कुछ नहीं है, देन नोड पे जाएंगे, नोड को लिख दिया, देन राइट में जाएंगे, राइट में कुछ भी नहीं है, देन ये रिटर्न करेगा, यहाँ आएगा, तो इसका लेफ्ट हो चुका है। अब ये नोड हम प्रिंट कर देंगे, देन हम राइट में जाएंगे और फिर राइट वाला भी प्रिंट कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से एल एन आर ट्रेवर्सल हो रहा है। अब मैं इसका जरा एक बार कोड लिखता हूँ और फिर उसके कोड को समझाने वाला हूँ और उससे हम बहुत ही अच्छे से एक रिकर्शन का नया फंडा समझने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे कोड कर दिया और कोड आपको देखने में लग रहा होगा काफी छोटा सा कोड है, थोड़ा सा अलग टाइप का कोड है, लेकिन ये ठीक है। इस कोड को समझेंगे। कोड को समझने से पहले अगेन रिकर्शन से करने वाले इस क्वेश्चन को सॉल्व। तो रिकर्शन का जो बेसिक फंडा होता है वो हमें याद रहना चाहिए। वो क्या होता है, सबसे पहले बेस केस फाइंड करो, उसके बाद पेरेंट और चिल्ड्रन के बीच में एक रिलेशन फाइंड करने का ट्राई करो, उसके बाद उसे जनरलाइज कर दो, जनरलाइज करने के बाद आप उसे ऐसे कोड कर सकते हो, राइट। सेम चीज़ हम यहाँ पर भी दोहराने वाले हैं। हमें पता है कि हमें कन्वर्ट करना है इसे इन ऑर्डर ट्रेवर्सल के अंदर, राइट। इन ऑर्डर में क्या होता है, पहले आप लेफ्ट साइड जाते हो, कुछ काम करते हो, देन आप नोड को प्रोसेस करते हो, देन आप राइट साइड जाते हो, सेम काम करते हो। सेम कोड मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। आप लोगों ने पहले बेस केस हैंडल कर लिया, उसके बाद आप लेफ्ट साइड गए, उसके बाद आपने रूट को प्रोसेस किया, उसके बाद आप राइट साइड गए, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा कोड है। अब जरा समझते हैं कैसे काम कर रहे हैं। ओके, तो हम यहाँ पर रूट पे गए, उसके बाद आप लेफ्ट साइड गए, लेफ्ट साइड में कुछ काम करना है, और ये समझ लो कि लेफ्ट साइड में काम करने के बाद आप लोगों का एक प्रीवियस नोड यहाँ पर अपडेट हो गया, ठीक है। मैंने प्रीवियस यहाँ पर बना के चल रहा हूँ मैं, क्योंकि जब भी आप Doubly Linked List के अंदर चीजें डाल रहे होते हो तो आप लोगों को प्रीवियस नोड का पता होना जरूरी है, राइट। प्रीवियस नोड से हमें क्या, हम क्या करते हैं, सपोज करो आपकी ये थी, आपकी ना दो नोड डल चुकी हैं, वन और टू, और ये आपकी प्रीवियस नोड है, ठीक है। अभी प्रीवियस नोड आपको मिल चुकी है, तो आप लोगों को जब कोई नई नोड डालनी है, सपोज करो यहाँ पर फोर डालना है, तो आप कैसे डालोगे कि प्रीवियस का राइट हो जाएगा ये करंट नोड, और फिर करंट का लेफ्ट हो जाएगा ये प्रीवियस नोड, और उसके बाद आप प्रीवियस को अपडेट कर दोगे, बोलोगे प्रीवियस अब ये हो चुका है, राइट। यही तो करते हो। और सिमिलरली आप एलिमेंट डालते चलते हो। सेम फंडा हम यहाँ पर लगाने वाले हैं, सेम फंडा हम यहाँ लगाने वाले हैं। कैसे काम करेंगे जरा मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप लेफ्ट साइड जाओगे, कुछ काम करोगे, उसके बाद आप चेक करोगे प्रीवियस आपका अगर नल है, अगर प्रीवियस ही नल है तो इसका मतलब ये हेड ही आपका रूट है, ठीक है। आप लोगों ने हेड अपडेट कर दिया, बेसिकली हेड तो आपका ये रहने वाला है। अगर प्रीवियस इससे पहले नल था, क्योंकि सिर्फ हेड का ही प्रीवियस नल हो सकता है, राइट। तो अगर प्रीवियस नल था तो आप लोगों ने हेड सेट कर दिया, अगर प्रीवियस नल नहीं है तो आप क्या कर रहे हो कि करंट, करंट आपका बेसिकली रूट है, कि रूट का लेफ्ट हो जाएगा प्रीवियस और प्रीवियस का राइट हो जाएगा रूट। उसके बाद आप लोगों ने प्रीवियस को अपडेट कर दिया, प्रीवियस को कर दिया रूट, उसके बाद आप लोगों ने राइट साइड के लिए कॉल कर दिया, ठीक है। इतना ही काम है, जरा इसको ठीक से समझ लेते हैं। तो आप लोगों ने यहाँ से स्टार्ट किया, आ, क्या रूट नल है? रूट नल नहीं है, ठीक है। तो अंदर आते हैं, लेफ्ट साइड के लिए कॉल करते हैं, तो ये है इसका लेफ्ट साइड, ठीक है। हमने लेफ्ट साइड के लिए कॉल किया, अगेन जाएगा वो कॉल के अंदर, क्या रूट नल है? तो रूट नल नहीं है, ठीक है, तो लेफ्ट साइड के लिए कॉल कर देते हैं। अब यहाँ पर लेफ्ट साइड को कॉल करेंगे तो लेफ्ट इसका नल है, तो कॉल जाएगा, क्या रूट नल है? हाँ नल है, तो ये रिटर्न कर देगा नल, ठीक है। तो यहां से मिलेगा इसे नल, ओके। उसके बाद ये यहां जाएगा, ठीक है, अंदर जाएगा, क्या प्रीवियस नल है? तो हाँ प्रीवियस नल है, तो हेड को कर देगा रूट, ठीक है। तो ये फिलहाल रूट है, तो हेड हो जाएगा आपका ये, तो मैं यहाँ पे हेड बना लेता हूँ एक, तो हेड हो जाएगा आपका फाइव। उसके बाद मैं प्रीवियस भी बनाते चलता हूँ, प्रीवियस पहले नल था, अब प्रीवियस हो जाएगा आपका यही। एक्चुअली आपने इफ में गए, उसके बाद एल्स में आ गए, उसके बाद एल्स में तो आप जाओगे नहीं, फिर प्रीवियस हो जाएगा आपका रूट, तो रूट अभी आपका फाइव है तो प्रीवियस भी आपका फाइव हो जाएगा, हेड भी फाइव है, प्रीवियस भी फाइव है, और आपने राइट साइड के लिए कॉल कर दिया। इसके राइट साइड के लिए कॉल करोगे, राइट में भी नल है तो ये रिटर्न कर देगा नल, ठीक है। तो यहाँ से पूरा का पूरा ये नोड अपनी पूरी सेटिस्फाई हो चुकी है। अब ये नोड इसके पास जाएगी क्योंकि इसने कॉल किया था लेफ्ट साइड के लिए, अब ये अपना प्रोसेसिंग करेगा, ठीक है। तो ये क्या करेगा, क्या प्रीवियस नल है? तो प्रीवियस नल नहीं है, ठीक है, एल्स में जाएगा, रूट का लेफ्ट हो जाएगा प्रीवियस। तो रूट क्या है? रूट है हमारी थ्री, बेसिकली ये, ठीक है, एक फाइव नोड बन चुकी है और प्रीवियस भी यही है और रूट भी यही है, हेड भी यही है, ठीक है, और ये है आपका रूट। तो रूट का लेफ्ट हो जाएगा ये प्रीवियस और प्रीवियस का राइट हो जाएगा ये। उसके बाद फिर हम फाइनली प्रीवियस को अपडेट कर देंगे, प्रीवियस आ जाएगा यहाँ पे, राइट, प्रीवियस आपका यहाँ पे आ जाएगा, प्रीवियस इक्वल्स टू रूट कर दिया। उसके बाद हमने राइट साइड के लिए कॉल कर दिया, तो इसने अपना लेफ्ट का काम कर दिया, इसने अपने आप को प्रोसेस कर दिया, अब ये राइट साइड के लिए भी सेम काम करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये अपने आप ही सॉल्व होता चलेगा। मैं यहाँ पर इसको और फर्दर आपको वैसे बता देता हूँ, ठीक है, क्या ही जा रहा है। वैसे इतना जानने की जरूरत होती नहीं है, अगर आप लोगों को दिख रहा है ना कि हाँ यहाँ से इतने से हमारा चल रहा है काम, अगर आपका ये भी सॉल्व हो रहा है ना ठीक से, ये ठीक से सॉल्व हो रहा है, उसके बाद आप लोगों ने बेस केस देख ली कि हाँ ये ठीक से सॉल्व हो रहा है, क्या ये ठीक से सॉल्व हो रहा है, तो फिर बाकी सारा का सारा अपने आप ही रिकर्शन संभाल लेता है, बाकी फिर पूरा चेक करने की जरूरत होती नहीं है, ठीक है, टाइम ही वेस्ट होता है। लेकिन एक बार हम कर लेते हैं, ठीक है। हमने राइट साइड के लिए कॉल किया, यहाँ पर आ गई, उसके बाद इसने देखा क्या रूट नल है, रूट नल नहीं है, ठीक है, तो लेफ्ट साइड के लिए कॉल करेगा तो यहाँ पर जाएगा, फिर ये आपने देखा रूट नल नहीं है तो लेफ्ट साइड के लिए कॉल करेगा, यहाँ जाएगा, फिर ये लेफ्ट साइड के लिए कॉल करेगा, यहाँ जाएगा, फिर ये वापस जाएगा, ये बोलेगा कि ठीक है अब मैं यहाँ आ चुका हूँ, ठीक है, और प्रीवियस नल है तो हाँ प्रीवियस नल नहीं है तो एल्स में जाएगा, रूट का लेफ्ट हो जाएगा प्रीवियस, तो करंट रूट ये है, इसका लेफ्ट हो जाएगा प्रीवियस, तो प्रीवियस क्या था, प्रीवियस अभी भी ये नोड है, ठीक है, तो यहाँ पर बेसिकली ये यही नोड है, लेकिन इसका जो लेफ्ट होगा वो हो जाएगा ये प्रीवियस, और प्रीवियस का राइट हो जाएगा ये, और फिर हम प्रीवियस को अपडेट कर देंगे, प्रीवियस को बोल देंगे यहाँ आ गया, ठीक है, तो प्रीवियस अपने आप ही इन ऑर्डर ट्रेवर्सल के अंदर यहाँ आ चुका है, ठीक है। उसके बाद ये पीछे जाएगा और ये अपने आप को प्रोसेस करेगा फिर, ठीक है, और इसका जो लेफ्ट और राइट होगा बेसिकली यहाँ पर सेट हो जाएगा, देन ये अपने राइट के लिए कॉल करेगा, ये भी अपना सेम काम करेगा, सिक्स यहाँ डाल देगा, ठीक है, और प्रीवियस अब ये हो जाएगा प्रीवियस, उसके बाद ये भी रिटर्न करेगा, फिर ये भी रिटर्न करेगा, और फिर ये अपने आप को प्रोसेस करेगा, और ये क्या करेगा कि आ, क्या प्रीवियस नल है, प्रीवियस नल नहीं है, ठीक है, तो रूट का लेफ्ट बेसिकली ये है रूट, तो इसका लेफ्ट हो जाएगा प्रीवियस, प्रीवियस ये था तो इसका लेफ्ट हो जाएगा ये, और इसका राइट हो जाएगा ये, और फिर प्रीवियस आपका यहाँ आ जाएगा, उसके बाद ये रिटर्न करेगा और फिर ये फाइनली रिटर्न कर देगा। और ऐसा होने के बाद आपका जो हेड होगा वो आपका हेड के अंदर ही आंसर होगा, ठीक है। हेड तो अभी भी यहीं पे था, हेड कहीं नहीं खिसका, हेड शुरुआत में यहीं पे था, ठीक है, हेड की हमने हैंडलिंग अलग से कर रखी है। तो इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। और इसके अंदर मैं आप लोगों को जो रिकर्जन का एक नया चीज़ बताने वाला था वो यही था कि बेसिकली आप चाहो तो कुछ ऐसे पॉइंटर्स जिनको आप चाहते हो कि throughout the journey of your recursive calls वो वैल्यूज अपडेट करते हुए चलें, ठीक है, तो उनको आप बाहर ग्लोबली ऐसे डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। तो जैसे हमने यहाँ पर इसे प्रीवियस को ग्लोबली डिफाइन कर दिया, जिससे कि हर एक रिकर्सिव कॉल के अंदर ये चेंज हो सकता है, ठीक है, हर रिकर्सिव कॉल के अंदर ये चेंज होते जा रहा है प्रीवियस, क्योंकि प्रीवियस हर जगह चेंज होते जा रहा है। तो इस तरीके से आप लोग बाहर भी डिफाइन कर सकते हो वेरिएबल्स को, ठीक है। तो ये था ये वाला क्वेश्चन, और इसके अंदर रिकर्शन का बहुत अच्छा फंडा यूज हो रहा था, तो इसलिए हमने ये वाला क्वेश्चन देखा। इसके बाद हम binary tree के अंदर कुछ और एडवांस क्वेश्चंस भी देख रहे होंगे। ये वाली वीडियो यहीं तक ही। अगर वीडियो पसंद है आप लोगों को तो जरूर लाइक कर देना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। चलते हैं, बाय बाय।